अकाट्य सत्य के समान स्थापित है रास्ट्र पिता महात्मा गांधी का कथन भारत अपने गावों में बसता है इसी कथन को साकार रुप देता महारास्ट्र में पूने से करीब 115 किलो मीटर की दूरी पर जिला एहमद नगर का एक गाव हिवरे बाजार कहते हैं हर वर्तमान का अपना एक अतीत होता है असी के दशक में हिवरे बाजार के बाशिन्दों की जिंदगी में संघर्ष ही संघर्ष था कारण था शित्र के विशम प्राकृतिक सनरचना और भागोलिक स्थिति इस गाव में कूच नहीं था ना पीने को पाणी ना स्वाच की सुईदा बहुत सारी परिशानी करके लोग गाव छोड़के शिहर जा रहे थे पहला काम हमने यह किया कि वाटरशेट का काम किया शेत्र के स्थिति देखते हुए सरकार ने वाटरशेट कारिक्रम को यहां लागो किया और फिर ग्राम पंचायत की संजीत की और ग्राम वासियों की सक्रिय भागिदारी से स्थिति में बदलाव की संकेत मिलने शुरू हुए गाउं हिवरे बाजार अपने धुंदले अदीद से उबर चुका है आज यहां जिन्दगे में तरक्की और खुशाली की रंग है गाउं में सडक, सीवर, बिजली पानी जैसी सभी बुनियादी सुक्सु विधाये हैं जो किसी भी विकसित शेत्र की जरूरते होती है आईए, हम क्रम से इनी का आकलन करने की कोशिश करते हैं गाउं में आप कहीं पर भी चले जाईए गंदगी का नाम और निशान भी नहीं मिलेगा यहां के बाशिंदे घर तु साफ करते ही हैं घर के बाहर और आसपास की सफाई को लेकर भी कोता ही नहीं बरतते हर घर में शौचाले है गाउं का गंदा पानी सीवर से नाले तक पहुँचता है साफ सफाई को लेकर पूरी तरह से निश्चिन्त ग्राम पंचायत का खुला एलान एक मच्छर लाओ, सौ रुपे ले जाओ यहां घर घर तो पानी पहुँचता ही है साथ ही, टैंकर के द्वारा आसपडोस के गाउं में भी पेयजल आपूर्ती की जाती है इससे गाउं को अतिरिक्त आमदनी भी होती है गुजरात राज्ज के समान, यहां भी खेती के अलावा डेरी व्यवसाय, ग्राम वासियों की तरक्की का एक बड़ा कारण है इलाके की भाउगोलिक विशमता का अंदाजा भली भाती लगा चुके ग्राम वासियों की खेत्र की हरियाली को लेकर सजग है नतीजा, यहां तीन लाग से अधिक व्रिक्षों के लिए पौधा रोपन किया गया है जिसके कारण शेत्र की काया पूरी तरह से बदल चुकी है गाउं हिवरे बाजार की ग्राम पंचायत और ग्राम सभा के सदस्य एक दूसरे के पूरक है सभी निर्ने आपसी सहमती से लिए जाते हैं हिवरे बाजार के उपलबधियों को लेकर चर्चा का आलम ये है कि आसपास से ही नहीं विभिन्न राज्यों से भी आगंदुकों का आवागमन यहां निरंतर जारी रहता है ग्राम पंचायत के कक्ष में हो रही ये मीटिंग महिला मंडल की है गाउं में महिलाओं के बहुत से स्वयम सहायता समोश सक्रिय है जिनके कारण महिलाओं का आत्म विश्वास बढ़ा है मजबूत घर परिवार और मजबूत समाज की सनरचना के लिए ये ज़रूरी भी है हिवरे बाजार के उप स्वास्थे केंद्र में चिकित्सक और स्वास्थ कर्मी अपने कर्तव्यों के प्रती पूरी तरह से सजग है विशे शुरूप से गर्भवती महिलाओं की स्वास्थ जांच आधनक चिकित्सा उपकरण और सुरक्षित प्रसव के लिए बेहतर इंतजाम यहां मौजूद है अतीत में जो गाउं कभी अपने ग्रामवासियों के पलायन का मुख गवा था आज वही गाउं अपनी सम्रिध्धी के कारण अन्य लोगों के लिए रोजगार का कारण बन रहा है गाउं में BPL परिवारों की संख्या मात्रत तीन है कभी गाउं से पलायन कर शेहर गए लोग अब गाउं वापस आ चुके हैं यहां आकल गिर गया था पानी नहीं था कुछ नहीं था जबीन काफी तेले कि उसको यह जो साधन एवो नहीं थे न हम लोग के बाद फिर हम लोग बंबाई पोचे तो वाटर सेट का काम चादू हो गया इधर जरा हर्याली दिखने लगी पानी होने लगा इधर फिर हमारा हिवरे बाजार की ग्राम पंचायत अपने ग्राम वासियों के अधिकारों को लेकर पूरी तरह से सजग है ग्राम पंचायत भावन में ही बैंक आफ महारास्टर की शाखा है और A.T.M.J.C. सुविधा भी यहां के वाचनाले में प्रमुक पत्रिकाएं और अखबार नियम से आते हैं ताकि ताज़ा तरीन समाचार और सूचनाएं ग्राम वासियों तक नियमित रोप से पहुचती रहें